नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live. मैं हूं अभिषेक मिश्रा। लोकसभा चुनाव 2019 के लिए पहले चरण का मतदान 11 अप्रैल को होना है। बिहार में एक तरफ सत्तारूढ़ जेडीयू और बीजेपी है तो दूसरी तरफ राजद, कांग्रेस सहित कई पार्टियों का महागठबंधन है। बिहार के चुनाव में इस बार सबसे खास बदलाव यह है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी के, माफ कीजिएगा, 2014 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी के खिलाफ मोर्चा खोलने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बार मोदी को पीएम बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं। बिहार की 40 सीटों का गणित क्या कहता है, किस पार्टी का प्रत्याशी कहां से किसके खिलाफ मैदान में है और इसका फायदा किसे मिल रहा है, यह सवाल सबसे ज्यादा दिलचस्प है। सबसे पहले नजर डालते हैं शाहाबाद की लोकसभा सीटों पर, जहां 8 लोकसभा सीट है। बक्सर, आरा, सासाराम, काराकाट, गोपालगंज, सिवान, महाराजगंज और सारण। बक्सर, आरा, सासाराम और काराकाट में उच्च जातियां अधिक संख्या में हैं। इसका फायदा एनडीए को मिलता नजर आ रहा है, मिलता रहा है पहले भी। वहीं जातिगत समीकरणों के लिहाज से राजद के लिए सिवान, महाराजगंज, गोपालगंज और सारण काफी मुफीद है। हालांकि 2014 में सिवान की सीट पर मोदी लहर में भाजपा के ओम प्रकाश यादव जीते थे। यह क्षेत्र यह क्षेत्र बाहुबली शहाबुद्दीन के कारण भी अक्सर चर्चा में रहता है। वहीं आरा में भाजपा ने केंद्रीय भाजपा ने केंद्रीय मंत्री आर के सिंह को मैदान में उतारा है। बक्सर में केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे की लड़ाई आरजेडी के मजबूत प्रत्याशी जगदानंद सिंह से है। यहां आरजेडी यादव मुस्लिम के साथ राजपूत वोटरों को भी साधने की कोशिश में है। ऐसा हुआ तो केंद्रीय मंत्री चौबे के लिए मुश्किल हो सकती है। सारण में केंद्रीय मंत्री राजीव प्रताप रूडी मैदान में हैं, उनके खिलाफ लालू प्रसाद के समधी चंद्रिका यादव मैदान में है। पाटलिपुत्रा मगध में मगध लोकसभा की 10 सीटें हैं। पाटलिपुत्रा, पटना साहिब, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, मुंगेर और नालंदा। इस बार पटना साहिब फोकस में है क्योंकि यहां बीजेपी ने शत्रुघ्न सिन्हा को टिकट काटकर केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद को प्रत्याशी बनाया है। वहीं शत्रुघ्न सिन्हा बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में चले गए और इस सीट से फिर चुनावी मैदान में है। उधर पाटलिपुत्रा सीट पर भी जबरदस्त लड़ाई है। इस सीट पर लालू यादव की बेटी मीसा भारती मैदान में है, तो वहीं बीजेपी की तरफ से केंद्रीय मंत्री रामकृपाल यादव मैदान में है। नीतीश कुमार के गढ़ नालंदा में भी जेडीयू और मांझी की पार्टी हम के प्रत्याशियों के बीच अहम मुकाबला है। पाटलिपुत्रा, पटना साहिब, जहानाबाद और नालंदा में सातवें चरण के तहत उन्नीस मई को मतदान है। वहीं औरंगाबाद, गया और नवादा, नालंदा के पहले चरण के तहत ग्यारह अप्रैल को मतदान है। बांका में अठारह अप्रैल को और मुंगेर में उनतीस अप्रैल को चौथे चरण का चुनाव है। चंपारण में तीन लोकसभा क्षेत्र है। वाल्मीकि नगर, अगर चंपारण की बात करें तो चंपारण में तीन लोकसभा क्षेत्र है, वाल्मीकि नगर, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण। 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने तीनों सीटों पर जीत दर्ज की थी। हालांकि इस बार वाल्मीकि नगर को बीजेपी ने जेडीयू के खाते में दे दिया है।
अगर मिथिलांचल की बात करें तो मिथिलांचल में लोकसभा की 10 सीटें हैं। सीतामढ़ी, शिवहर, उजियारपुर, मुजफ्फरपुर, वैशाली, हाजीपुर, मधुबनी, झंझारपुर, समस्तीपुर और दरभंगा। इस क्षेत्र में लालू यादव की पार्टी राजद काफी मजबूत है। यादव मुस्लिम वोटरों के अलावा अति पिछड़ा वर्ग के वोटरों की संख्या भी इन क्षेत्रों में अधिक है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय यहाँ उजियारपुर से चुनावी मैदान में हैं। उधर महागठबंधन के हिस्से से rlsp के हिस्से में यह सीट है। खुद upendra kushwaha यहां से मैदान में हैं। इसी तरह समस्तीपुर सीट पर एनडीए की तरफ से लोजपा ने अपना उम्मीदवार उतारा है। यहां केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान के भाई रामचंद्र पासवान चुनाव लड़ रहे हैं। दरभंगा, समस्तीपुर और उजियारपुर के उजियारपुर में 29 अप्रैल को, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर और मधुबनी में 6 मई को मतदान है। शिवहर और वैशाली में 12 मई को, जबकि झंझारपुर में 23 अप्रैल को मतदान है। अगर कोसी की बात करें तो कोसी में 5 लोकसभा सीटें हैं। इसमें सुपौल, मधेपुरा, बेगूसराय, खगड़िया और भागलपुर शामिल है। इस लोकसभा चुनाव में इस क्षेत्र में बेगूसराय हॉट सीट की तरह है। यहां से केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का मुकाबला वाम दल के युवा नेता कन्हैया कुमार से है। सुपौल से पप्पू यादव की पत्नी रंजीता रंजन मैदान में है। आरजेडी की तरफ से शरद यादव मधेपुरा से मैदान में है। उनके खिलाफ पप्पू यादव इस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। सीमांचल में 4 लोकसभा सीटें हैं। अगर सीमांचल की बात करें तो इसमें अररिया, पूर्णिया, कटिहार और किशनगंज शामिल है। यहाँ मुस्लिम आबादी अधिक है, इसलिए एनडीए के लिए यहाँ बड़ी चुनौती है। इस बार एनडीए की तरफ से जेडीयू को 3 सीटें यहाँ मिली हैं, किशनगंज, कटिहार और पूर्णिया। ऐसे में नीतीश कुमार के सामने इन सीटों पर जीत दर्ज करवाने की चुनौती भी है। वहीं महागठबंधन में ये तीनों सीटें कांग्रेस के खाते में है। अररिया सीट जरूर राजद के पास है। तो अगर आपको हमारी ये खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।